हेलो फ्रेंज शाहिन का किचिन में आप सबका स्वागत है जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे पास हरी मिर्च कटी होई रखी है तो मैं इससे आपको इंस्टेंट हरी मिर्च का अचार बनाना बताऊंगी इसी तरह का मेरा एक और अचार डला हुआ है लेकिन ये इंस्टेंट है इसको आप अभी खा सकते हैं तैयार करके ये वाली हरी मिर्च मैंने लिए है आधा किलो जिसको धो के सुखा के अच्छे से और पोंच लिया है मैंने पीसिस कर लिया है इतने बड़े आप अपने मंचा है साइज में काटे हैं से ये बहुत तेज नहीं होती है मॉडरेट हो आता हる करें अचे अचार हम हमेशा सर्सों के तेल में बनाते हैं तो जादा टेस्टी लगता है यई सरसों का तेल हम अंदास से डालेंगे 2 तीषपोन हमने हल्दी ली है 1 टीषपोन मेथी पाउदर है एक टीषपोन आइप्ट अचे स्थकोहकर कम ये सारे मसालों के साथ मि 1.4 फौर्थ या नीया है , 1.4 फुसका मैंने मोटी सॉफ ली है बारीक वली सॉफ ना लें , ये मैंने 1 ằm vendors बारीक क्यूकट कलॉणजी ली है , अब इन सब को..德्राय रोस्क बारिक संदर करना है, वह स्फक करना तो ये हमने समय लिए जिरा क्य ringing चृणजी सुख स्मेटी दाना प्राई हम रुख के डालेंगे आप देखेंगे काद मिर्दाद इसमें से चट-चट की आवाज आने लगेगी और खुश्बू तो अभी से ही उनने लगी है इसकी यह सारे मसाले जो हम अचारों में डालते हैं इन सब का अपना medicinal values रहती हैं इंडियन पिकल्स जो है यह सिफ टेस बर्च को satisfy नहीं करते हैं इनमें बहुत सारे गुण होते हैं यह है राई इन सब को हम एक निट बून लेंगे लगतार इसको चलाते रहें नहीं तो राई जो है वो चिप अपने का डर रहता है बाकी चीज में तो थोड़ा देर में भुनती है लेकिन राई जल जाती इसलिए आप राई को सबसे एंड में डाले और चलाते रहें नहीं तो जब यह पिसेगी तो थोड़ा कड़वापन देगी आपको हल्का सा थंड़ा हो तो इसको हम ग्राइंडर में साइच्यक आसड मिला के बारिक इसको कीस लेंगे देखिए मसाला पिसके तैयार है मैंने इसमें साइच्यक आसड भी मिक्स कर लिया था तीसने के बाद अब हम इसको बगारेंगे नॉंस्टेक या थोड़ा मुटे तले का बर्तन ले अचार में तेल थोड़ा जाधा रहता है इसलिए एक सवा कप के करीब तेल गरम कर ले इसने हम हाफ से व पर कापने ने रहती हैoked है और यह फौ़ी स्रोंग होती है यह अब हमें आदे इसमें भी अप्रदी नहीं डाल रहे एं कियों टेक हनो कियोंटिज़ दयाती है तो कि मिक्सी कर लेंगे यह नमक है नमक आप अपने अग्दास से डालिए इतना दिखाते हैं मैं एक देड़ टी स्पून मैंने लिया है तेस्ट करने के बाद के लिए इसमें और एग्जिस कर लेगी मेरे ख्याल से दो टी स्पून इसमें लग जाएगा एक देड़ में इसको टेल में चिपींग और नमक डालके हम इसी तरह से चलाएगे अगर हलदी को हम पहले ही टेल में टालेंगे तो हलदी जल जाएगी और अचार का कलर घराब जाता है अब हम हल्दी डालेंगे हल्दी भी डिबेंग करती है अगर आपकी बहुत स्रॉंग वाली है तो आप अपने अंदाज से एक या देटी स्पून ही ले लीजी हल्दी बहुत बैनेफिशल होती है इसको हमे अपने खाने में कोशिश करके अची से डालेंगे मसाला थोड़ा जादा ही रखते हैं मसाले से लगाती ही हम खाते हैं अगर रोशी अपराथी किताथ खा रहे हैं तो आच बंद कर देटे हैं यह देखिए यह तैयार है थोड़ी दे बार मिर्श थोड़ी दब जाएगी तेल उपर आ जाएगा मैंने टोटल इसमें दो कप तेल डाला है अचार जो है वो तेल में इस तरह से डूबे हुए रहना चाहिए तो वो खराब नहीं होते हैं और टाइम टो टाइम हमें अचार क दूब दिखाते रहना चाहिए और हमेशा सूखे चम्मत से साफ चम्मत से अचारों को निकालना चाहिए और थोड़ी कौंटिटी में निकालना चाहिए कि वो खराब ना हो और यह देखिए इंस्टेंट अचार हमारा तयार है इसको दुपहर के खाने में ही मैं स्लमाल के लिए निकाल लूँगी आप भी इसे ट्राइ करें ये मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए सीखिए मेरे साथ इसी तरह असानी से बनने वाले रेसिपी और सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए